स्वागतम सर्वेशामेव अत्रभवताम ईपीजी पाठशालायाम अहम सदाशिव कुमारत द्विवेदी काशी हिंदू विश्विद्याले यस्य कला संकायान तरगते संस्कृत विभागे साहित्यस्य प्राध्यापकोस्मी इदानीम प्रवर्थते आचार्यस्य दंडिनह काव्यादर्शमाश्रित्य पाठह काव्यादर्शस्य प्रधम परिच्छे दे अत्र पाठ्यक्रमे विनिर्धारितोस्ते एश काव्यादर्शस्य शष्ठह पाठह वर्थते इतप पूर्वम पंचम पाठे असमाविह दश काव्यगुणा आह उल्लिकिता आह तत्र शलेशह प्रसादह समता इत्ते तेशाम त्रयाणाम काव्यगुणा नाम लक्षणो दाहरनानी असमाविह उपस्थापितानी एते सरवेपी काव्यगुणाह वैदर्भ गौडियोह मारगयोह नियामकाह भवंती एतेशू काव्यगिणेशू केचन शब्दाश्रिताह भवंती केचन अर्थाश्रिताह भवंती किन्तु एतेशाम मध्य एकह काव्य गुणाह माधुर्य मिते शब्दार थोभय आश्रेतह अस्मिन पाठे माधुर्य गुणस्य इव लक्षणम तस्य भेदप्रभेदाह उदाहर नालीच प्रस्तुयंते अतह संपुर्णो पेश पाठह माधुर्य गुणस्य विवेचनाय इदानीम अत्र प्रस्तुयते माधुर्यम शब्दाश्रितम अपिभवती अर्थाश्रितम अपभवती एवंच अस्याने के प्रकाराह आचार्यन अत्र विस्तरेण विवेचिता संधी पाठेस्मिन माधुरियम एक एव गुणह अत्र अस्मावी उपस्थाप्यते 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 पाठेस्मिन माधुरियम एक एव गुणह अस्मावी उपस्थाप्यते सर्वेश्वपी एतेशु रसाविभ्यंजकत्वं भवत्येव उक्तन चास्ति भरत मुनिना व्यक्तस्ततेर विभावाद्य इस्थाई भावो रसस्मितह इत्थम कारिकायाह पूरुवार्धस्य तत्तभूतोर्थ वर्तते यद रस्वंजकई ही विशिष्टई ही वनणई ही विरजितायाह वाण्याह रसाविभ्यंजकस्य अर्थस्य च माधुर्य गुणान वितता भवत्येव माधुर्य गुणान वितया रचनेया धीमंतह माध्यन्ती सैशा रचना सहिर्दयानाम चेतसी आनंदातिशयम जनियती आल्लादस्य स्वरूपम विशदयितुम अत्रोपमान रूपेण उपस्थाप्यते आचारिये नानेन मधुपानाम पुषपरसपानेन जायमाना वृत्ति है एतन मते यथा मधुकरा उद्यानेशु पुषपरसपानेन माध्यन्ती मत्ताह भवन्ती तथाईव सहिर्दयाह माध्यन्ती काव्यार्था नुशीलनेन चमतकारा परपरियायम लोकोत्तरम आनंदम अनुभवन्ती आचारे दन्डिना प्रतिपाधितं माधुर्य गुणस्य लक्षणं परंपरया अनुभवतितं परवर्थ भिष्चानुस्रितं प्रतिभाति परंपरायाम पूरोवर्ती आचार्यो भरत्मुनिही माधुर्यम एवं लक्षेति नाट्टे शास्त्रे बहुषो यच्चुतं काब्यम उक्तं वापि पुनपुनह नो द्वेजेति तस्माद्धे तन माधुर्यम उदाहितं। भामाचार्यमते श्रब्यम नाति समस्तार्थं काब्यम मधुरमिष्यते। वामनाचार्यमते प्रतक पदत्वम माधुर्यम या प्रतक पदतावाक् मम्मटाचारियमते आल्ला दकत्तम माधुरियम शिंगारे दृतिकारणं करुणे विप्रलंबे तच्छानते चातिश्यान वितम इदानीम शब्दाश्चितम माधुरियम निरूप्यते वैदर्भमारगे शब्दाश्चितम माधुरियम माधुरियं रस्वत्य आजन्यते शब्द गताम इमाम माधुरिय जनिकाम शुत्य नुप्रास बतीम वैदर भमारगान विताम रसवत्ताम लक्षेति यया कयाप शुत्य यत समान मनुहूयते तद रूपाही पदासत्य सानुप्रासा रसावहा शुत्यनुप्रासेन जायमाना पदासत्य रूपार सवत्ता अत्र लक्षितास्ती। सुभगता रसावहा रसपरिपोशिका भवति। एताद्रिशिम् सुत्यनुप्रासेनिताम् वैदर्भमारगे विवरिताम् पदासत्यम् उदाहरत्य वं आचार्योस। एश राजा यदा लक्ष्मीम् प्राप्तवान राम्भन प्रियह तदा प्रभिति धर्मस्य लोकेस्मिन नुच्चवो भवत् पद्यस्मिन शुत्यनुप्रासेनिताम् पदानामासत्य रसोत्पादिका वर्तते। शकार रेपव मूर्धन्यों जकार यकारों तालव्यों दकार लकारों दन्त्यों एते समानुच्चारण स्थान जनिताह वर्नाह अत्तर प्रथम पादे प्रयुक्ता स्न्ति एवंच दृतिय पादे रकार नकारों मूर्धन्यों पकार मकारों ओष्ठ्यों तिरतिय पादे तकार दकारों तकार धकारों च दन्त्यों यकार भकारों ओष्ठ्यों नकार तकारों दन्त्यों इत्त्येते वर्नाह समानेन उच्चारण स्थानेन उच्चरिता संति अतह वरनेशु उच्चारन स्थान साम्यात पध्येस्मिन स्थितह शुत्यनुप्रासह प्रजायाम धार्मिक राजर्शी विशयकस्य रतिभावस्य पोशकोस्ते इत्थम अत्र शुत्यनुप्रास जनिता पदानाम समीपता प्रकित रस परिपोशिका वर्तते तेनच यह अम्रचना मादुर्य गुणेन समन्विता इति सिध्धांता इत्तम वैदरभाह शुत्तनुक प्रासेन जायमानायाम रसवत्तायाम शब्दाष्तम मादुर्य गुणम स्वीकुरुबंती गौण मारगे शब्दाश्चितम माधुरियम एताद्रशि शुत्तनुप्रासान विता पदानाम अविलंबे नोच्चारण रूपा पदासत्ति ही वैदर्व मारगानुयाई भी आद्रियते नपुनह गौण मारगानुयाई भी इत्येतत प्रतिपादियती आचार्योसव का अनया इतीयम नाद्रितं गौणईह अनुप्रासस्तुतत प्रियह अनुप्रासाद अपिप्रायो वैदर्वै रिदम इश्यते वैदर्व मारगानुयाई भी हिस्वीकृतं शुत्तनुप्रास गटितं व्रसावहं पूर्व मुदाहरणं गौणईह माधुर्य नाद्रियते गौणानाम मते समानश्तुति जनिताह वरनाह रसो पकारका नभवंती अतेव माधुर्य जनकाह नभवंती गौणानाम प्रियो वर्तते वैदर्व मारगानुयाई भी हिस्वीकृतं शुत्यनुप्रास गटितं रसावहं पूर्व मुदाहरणं गौणईह मा शुति जनिताह वरनाह रसो पकारका नभवंती अतेव माधुर्य जनकाह नभवंती गौणानाम प्रियो वर्तते वरना वृत्ति गतह अनुप्रासालंकारह आचारियन एश आगामिन्याम कारिकायाम उदाहरितोस्ती वैदर्वसंमतं उच्चानन स्थानकतं शुति साम्यम नानुमोदयंति गौडियाह एते पुनह सदिश वरनानाम उच्चाननम अनुमोदयंति सब्दाश्चित माधुर्य गुणाविभ्यन्यकत्वेन इत्थम गौडाह वरना वृत्ति जनितम वृत्यनुप्रासमे वरसावहं स्वीकुर्वंती नपुनह शुति साम्याज जाय जमानं सुत्यनुक्प्रासम आचार्यू दंडि कारिकाया अस्याह उत्तरारधे वloeदर भाणाम मतं पुनह उपस्था पेती यद व्यदर भाह अनुप्रासाद अपी वहर्णा नुप्रास रूपाद वृत्यनुप्रासाद पी शुत्यनुप्रास श्या दि दोशवर्जितं गौदी यय ही स्वीकृतं व्रित्य नुप्रासम अप्य काव्य बंदे चमतकारावःव श्वी कुरुमंति अतेव वैदरभाह शुत्यनुप्रासे शद्धावंतोपी वित्यनुप्रासम न तिरस्कुरुमंती गौडी याह पनह शुत्यनुप्रासम अनात्रित्य वर्ण वित्यात्मके न वर्णा वित्यात्मके वित्यनुप्रासमात्रे बद्धादरा ववंते चमतकार जनकता वच् स्वीकृतं माधुर्यावहं वर्णा वृत्य रूपं शृत्य नुप्रासं पादा वृत्य जनितं पदा वृत्य जनितंच दिधा विभज्य लक्षेति आचार्योशव एवं वर्णा वृत्यर नुप्रासह पादेशु पदेशुच पूर्वा नुभव संस्कार बोधनी यद्य दूरता गॉडी याह वर्णा नाम् स्वर सहितानां व्यंजनानां आवरित्यं पुनप्पुनह उच्चारण रूपाम वर्णा व्यंजकम् स्वीकुरवंती वर्णा वृत्ति पदे नात्र वर्णस्य वर्णयोह वर्णा नामवा आवृत्तिह ग्रहियते वर्ण साम्ये नात्र वेंजनानाम साम्यम अभीप सितमस्ति यतोहि स्वरमात्र साम्ये नोप जन्निते काभ्यवंदे कष्चन चमतकारह पादेशु पदेशु वरना वृत्ते स्वरूपम आचार्योसव विशदयती पूर्वा नुभव संस्कार बोधनी यद्यदूरता इत्येवं उक्त्वा पूर्वा नुभव संसकार बोधोहि नाम पूर्वमुच्चारितस्य वरनस्य अनुभवः श्रावन प्रत्यक्च जन्य संसकार विशेश भावना विशेशो वा तस्य बोधनी उद्भोधिका ताद्रशी अदूरता वरना नाम निक्तस्तिति यदि स्यात तरही वरना वृत यनितक कश्चन का अव्यत्त नियाम का चमत का रह सहिर्दयानाम चेतस जन्यते अदूरता नाम आवरित्ता नाम वरनानाम अव्यवधानेन अवस्थित्य वरन व्यवधानम सहते एशा वरना वृत्य नपुनह बहूनाम वरनानाम व्यवधान बाहुलेन पूर्वोचारितस सदिश वरनस्य संस्कारः नोद बुद्धयते तेन चा नोद पध्धयते वरन साम्मे अलंकारत्यु नियामी का कापी चमतकृतीही गौड मारगे माधुर्यावह पाधगत वर्नानों प्रासह गौडी यही अनुबोधितम पादगत वर्णानु प्रासालंकार मुदाहरति आचार्यो सव एवं चंद्रे शरन्निशोत तंशे कुंदस्तबक सन्निभे इंद्र नील निभं लक्ष्म संदधात्यलिनह श्रियम चंद्रे लक्ष्म अलिनह भ्रमरस्त श्रियम संदधाती चंद्रोसव कुंदवुष्पानाम स्तबकह तत्सद्रिशो वर्तते विब्रम शब्दह एवंच शरतकालीना या निशारात्रिही तस्याह उत्तन सवत्षोभावाचकह शिरोभूषण वद आभाती एताद्रिशे चंद्रे इंद्र नील निभः इंद्र नील मणी सद्रिशह यल लक्ष्म कलंकह सह नील वर्णांचितस्यकस्यापी भ्रमरस्त शोभाम संदधाती विब्रतीत्यर्ध उदारने स्मिन चतुर्श्वपिबादेशु प्रयुक्ते शब्देशु क्रमेण वर्तते वृत्यनुप्रास स्चिनियामिका नकारदकार योह आवृत्ति ही गौड मारगे माधुरियावह पदगत वरनानुप्रास पादगत मनुप्रास मुदाहरित्य आचार्यो दंडी संप्रति वैदर्भै इही गौडी येश्चे आमनातं पद गतं वृत्यनुप्रास मुदाहरती तद्य था चारु चंद्रमसं भीरू बिम्बं पश्य ततंबरे मन्मनो मन्मताक्रांतं निर्दयं हंतु मुद्यतं हे भीरू अंबरे चारु मनोहरं एत चांद्रमसं भिम्बं चंद्रमंडलं अंबरे आकाशे पश्य पद्येश्मिन प्रथम चरणे चकारस्य चारुचंद्रमसं इत्यनयोह पदयोर आवरित्ते हैं। प्रथिपादियती आचार्यह एवं। अत्र समीव वर्तिनाम वर्णानाम शुतिजन्यम साम्यम चमत्कारकारकं भवती। वैदर भेशु माधुर्या पकर्षकह अनुप्रास दोशह। सत्यपी वित्तनुप्रास शुत्तनुप्रासयोह वैदरभाह नानुमोदयंती बंधपारुश्यन शैथिल्य दोशेन चगरस्तं काव्य बंधं माधुर्य गुणो पेतं। स्मरह खरह कलक कांतह कायह कोपस्चनक्रिशह चुतो मानो दिको रागो मोहो जातो सवो गताह। इत्यादि वंधपारुश्यम शैथिल्यम च नियच्छते अतो नईव मनुप्रासं दाक्षिनात्याह प्रयुण्यते। अत्र प्रथमचर्णे रेफ ककारयोह दितिये च ककारानांच आवृत्या आवृत्यनुप्रासह वर्तते। दितिये चतुर्थयोश्चर्णेयोह दंत स्थानिनाम वर्नानाम निवेशात शुत्यनुप्रासो जन्निते। आचार्यमते दाक्षिनात्याः वेधरवाह आमनन्ती एत एताद्रश प्रयोगः बंधपारुश्यम् शैथिल्नियं चेदि काव्य दोशद्यम नियच्छती अताह एताद्रश प्रयोगः काव्यबंधे वेधर्व मार्गा नूयाईबि ही नानुमोध्यते अत्र प्रतमार्दे विसर्ग बाखुल्याद बंध पारुश्यम वर्तते उक्तंच विसर्गादी नाम पारुश्यम अनुस्वार विसर्गवतू पारुश्याय निरंतरव इती परुषवर्ण जनितमक पारुष्यम अत्रास्ते परुषवर्ण जनितमक पारुष्यम अत्रास्ते अर्थात अत्र केवलं अल्पप्राणानाम वर्णानाम प्रयोगह विधियते गौडियाह पुनह एतद्विपरीतं केवलं अनुप्रास लोभेन सदोशम अप्यताद्रिशं काब्यबद्धं सहिर्द्यानाम आवर्जनाय अंगी कुरुवंती वैदरवाह यद्यपी शत्तनुप्रासे बद्धादराह वृत्तनुप्रासे वे अमत्सरिणह तथा पी दोशद्वय युक्तामेनाम रचनाम माधुर्य गुणावि व्यंजिकाम नांगी कुरुवंती यमकालंकारह नैकांततह माधुर्यावह माधुर्यावहम अनुप्रासमुदारहित्य आचार्योसव संप्रते अनुप्रास सजातियम पे यमकालंकारं नैकांततया माधुर्यावहम निर्दिशति एवं आव रित्यम वरण संगात गोचराम यमकम विदुह। तत्तु नईकांत मधुरं अतःपश्चाद विधास्यते। अत्र आवुर्यत्य यतानु पूर्विकाणाम स्वर सहित वेंजनानाम अपेक्ष्यते। स्वार रहित के वल मेहनानाम अ विच्य है अनउस प्रासा लंकारस्य साधिका भवतीन्पन्ः यमका लंकारस्य आचारी मते यमका लंकारूव उसक एकांत いた ह bene लंकारान विटायां और्थ अनुज लंकारान विटायां मृचनायां अर्था नुसंध जनितिल्ञ्यक तरभ प्राएण सब प्रतीति एविले नंढ जायете अटहें अनुप्रासः पुनह अर्था नुसंधाने विग्रताया अभावात शुतिमात्यन काव्य बंधं अलंकुर्वन रसं पुष्णाती अनुप्रासः पुनह अर्था नुसंधाने विग्रताया अभावात शुतिमात्यन काव्य बंधं अलंकुर्वन रसं पुष्णाती अतह तत्र माधुर्यम सरवा वस्थासु भवत्येव इत्थम यमके माधुर्यम भवती किन्तु नपुनह अनुप्रासवद विपुलं अर्थाश्रितम माधुर्यम माधुर्यप प्रतिबंदकह ग्राम्मिता दोशह मधुरम रसवद्वाची वस्तुन्यपी रसस्तिती एवं उद्देश्यक्रमेणव वाची इत्यने निर्दिष्टम शब्दकतम माधुर्यम निरूप्य वस्तुन्यपी इत्यने निर्देदिश्टम अर्धकतम माधुर्यम विवेचेती आचार्यह कामम सर्वोप्यलंकारो रसम अर्थे निशिन चती तथा प्यग्राम विताईवेनम भारम वहती भूयसा आचारी मते यद्यवी सर्वोप्य शब्द गताह अर्थ गताह उभेनिश्टस्चा नुक प्रासो पमालंकार वरगह अर्थे विशय वस्तुनी वाच्य लक्च व्यंगे स्वरूपे अर्थे वा कामम परियात्तम रसम माधुरियावहम चमतकारादिशेम निशन चती श्वाश्रहभूते अर्थे रसवैज्य कताम उधकर्षय थी तताबिवक्चमाना अग्रामम्यता ग्राम्यह प्राकृतिजन व्यवःह तद्भिन् unions अग्राम्यह तस्य भावह तत्ताय थी अग्राम्यता विदग्धा नाम समुदाचार भूयसा अलंकाराद्यपैक्षया बाहुल्येन एवं रसनिशेक रूपम भारं दाइत्वम भहती धारैतीत त्यर्था अर्धकत माधुरिया पकर्षका ग्राम्यता अवैदक्धेन अर्थेन असभ्यार्थ निबंदनेन विरिडादिव बिंजकाश लीनेन अर्थेन चोप जन्यते आचार्य मेते अलंकाराह यताकतंचे द्रसं परिपोशयनती अउचत्यान विता अग्राम्यता अपुनह बाहुल्येन रसोपकारी का भवत्ये व तेनैव कोचे निरलंकार स्यापी वस्तुनह रसोपकार कता सिध्यती इत्तम अर्थगतम माधुरियम अलंकारा दीनाम प्रयोगेन तथा न निश्पध्यते यथा अर्थगता नोचित्य निवारन स्वरूपया अग्राम्मितया इत्यर्था अर्था श्रिता ग्याम्मिता न रसा वहा अर्थनिष्टा अग्राम्मिता रुसोपकारिका माधुरिया वहा च भवती तिप्रतिपाध्य तत् प्रतिबंदकं ग्राम्यत्वम निरूपेति आचारियह एवं कन्ये कामय मानम माम नत्वम कामय से कतम इति ग्राम्यों यमर्थात्मा वेरस्या यप प्रकल्पते कामय मानं कामा भिलाशेन युक्तम माम कथम नक कामय से उपभोग्तुम कथम नवान्चसी इत्यत्र सुरता भिलाश रूप स्यार्थस्य वाच्चतेया प्रकाशनेन ग्राम्मेताया साधकं अनोच्चित्यमेव जन्यते अत्र कन्य इति संबोधन पदम वैरस्योत पादकत्वेन अनुच्चितमे वास्ती सुरता भिलाशस्य व्यंजनेया प्रकाशनम कामनी कुछ कलशवत रसपरिपोशकं भवती अत्राविभ्यंजकह अर्थ वक्तिर्गतम अवैदक्ध्यम प्रकाश यती अनेन विप्रलंब शि इत्यस्ति आचार्यस्य पूर्वकृतह घोशाह तम नानुसरत्यसव अनुचित्यान्वितह अर्थ ग्राम्यत्वेन दूशी तत्वाद सुरता भिलाश रूपो उर्थ स्पष्टम एवं अभिधीयमानह वैरस्याय एवभवती अग्राम्यत्वाद लज्जा करत्वाच्य अतेव रसापकरश कत्वाद अर्थकतं ग्राम्यत्वां सर्वता कभी भी परिहरत अभ्यम् अर्थकत ग्राम्यता परिहारह कामं कंदर पचान डालो मैं वामाक्षि निर्दया है तो ऐ निर्मत सरो दिष्टेत क्यक ग्राम्योर्थो रसाव है अत्र वामाक्षि इत्यनेन संबोधनेन नायकस्य अभिप्रेतार्थ संपादना नुकूल वैदग्ध्यम प्रगटी भवती कंदर पे चांडाला रोपेण तस्य प्रखर वेदना प्रदत्वम अभिव्यज्यते स्वस्य च दुखाति रेकह कामस्य निर्दयतायाम सत्यामपी अहम यथा कथंचित जीवितं धारयामीत्यर्थ अत्य प्रकामं अभिव्यज्यते नाईकायाह विशय पुनह सोसव कंदर पचांडालह मम सवभाग्यात मत सद्रिश दुखप्रदाता नास्ती इत्यत्र शिष्टई ही अनुमोधिता अग्राम्मिता इस पश्टम प्रकाशते शब्द गता ग्राम्मिता माधुर्य गोनस्य प्रतिबंदकं अर्थ गतं ग्राम्मित्वं प्रतिपाद्य संप्रति आचार्यो दंडी शब्द गतं माधुर्य प्रतिबंदकं ग्राम्मित्वं निरूपयति एवं शब्देपी ग्राम्यतास्तेव सा सभ्धेतर कीर्तनात यथा यकाराधि पदम र्यत्तुत्सव निरूपने सभायाम उच्चारन योग्यम साधु सभ्यम भवती तस्माद इतरत भवती असभ्यम तदेतद ग्राम्यजन मात्रप जवहरितम भवती सब्धे तरस्यास्य पदस्य कीर्टनात प्रयोगाद ग्राम्यता शब्देपी भवती यथा जत्तुत्सव रूपस्य संभोग शिंगारस्य वर्णन प्रसंगे यकारादी पदप्रयोगाह असभ्यारत निश्पाद कत्वाद ग्राम्यम भवती तेन संभोग शिंगारह पुष्टिम्न आयाती नच भवती पद योज नैशा माधुर्य गुणा वहा यकारादीनाम पदानाम संभोग शिंगार वर्णने ग्राम्यत्वं भवती यतोही यभ मैथुनेत्याधिविह निश्पन्नम यभस्व याभ यभनादिकं पदयातं ग्राम्यतामेव अभिव्यंज यती प्रयोक्तुहु शोतुष्च लज्जाम उद्बोधयन रसास्वाद माधुरियं बाधते सुरत निधुवनादीनाम तद वाचकानाम पदानाम सिष्टईह आद्रितत्वात तद प्रयोगे न ग्राम्यता पत्तिही पतसंधान गता ग्राम्यता आचार्यों दंडे विशष्ट पत गताम ग्राम्यताम निरूप्य इदानीम पतसंधान वृत्तिरूपाम वाक्यार्थ विशेश संकेतिताम ताम लक्षयत्येवं प्रतसंधान वृत्यावा वाक्यार्थ थत्वेन वापुनह दुष प्रतीतिकरम ग्राम्यम यथाया भवत प्रियाः अत्र प्रतसंधान वृत्यरूपह वाक्यार्थ व्यन्यनेया प्रतीतस्य ग्राम्यार्थस्य प्रतीतिम जनियती तदुदाहरनम प्रस्तुयते आचार्येन कारिकायाह तुरी आन्छे या भवतह प्रिया इत्येवं अत्रवाक्च मुखेन या ते प्रियास्ती इते शिष्टार्थ प्रतीतिपथम आयाती विदक्दते आविचारनायाम पुनह याभवतह इत्यश अश्लीलार्थ बुद्धिपथम आरोहती याभ मैथुने इत्यस्माद भावे घय भूमार्थे मतुप प्रत्योष्च विधानेन याभवतह इत्यस्य निश्पत्तिर भवती अनेन ग्राम्य प्रयोगेन सतत मैथुनानु रक्तस्य तव प्रिया त्वाम मैथुन साधनेन प्रिणैती ती असभ्यार्थो निश्पत्यते अश्लीलार्थ प्रतिपादनेन एताद्रिश प्रयोगह सभ्यानाम मनसिव रीडामेव जनियती अतह ग्राम्यत्व दोश युक्तत्वाद रसान गुणत्वम नईवसाधियती तेनच नभवतिक क्वचिदिपी माधुरिया वहाँ अत्र पूर्ववक्षणह कतियंती यत पूर्वस्मिन उदाहरने आचार्येन यभधादु निश्पन्ना नाम पदानाम ग्राम्यत्वम प्रतिपादी दमस्ति तरही किमर्धम अत्रापित अध्धादु निश्पन्नस्य सदोश ता आचार्यमते उभयत्राप्यस्ति वैलक् ели पाणे कायां अभिधा विद्या सभ hedgeर नो पस्ता पकस्य सुतंतर पधस्य शब्द ग्रम्यत्य तुम अस्यां पुनह मुख्यार्थाश्य प्रतीच्य नंतरम वाक्यार्थ विचारनायां जन्जनेया अश्लीरार्थस्य ज्यानं भवती अतह नद्वयोह स्वरूपैक्यम वाक्यार्थ गता ग्राम्यता पतसंधान वृत्ति मूलां ग्राम्यता नंतरं आचार्योसो वाक्यनिष्ठाम ग्राम्यतां उदाहरत्येवं खरम प्रहिट्य विश्रान्ता पुरूषो वीर्यवानिती एव मादिन संचंती मारगयोर उभयोरपी खरम प्रहित्य इत्याधिवी ही वाक्यैही अग्राम्यार्थः ग्राम्यार्थश्च द्वावपी अविव्यज्यिते अग्राम्यार्थो यथा वीर्यवान पराक्रम शाली पुरुशह दाशरती रामह खरम तन्नामकम राक्षसं प्रहित्य विश्रांतह विश्रांतिम लभते भगवतो रामस्य पराक्रम प्रतिपादक प्रतमह प्राकरनिकोर्थ सैर्वैरपी अनुमन्यते वाक्यार्थ विचारे कृते अत्रत दितीयह अग्राम्यार्थोपी विजनेया वक्तादि वैलक्षन्नेन प्रतियते तदियता विर्यवान शुक्रवान उपचित शुक्रोवा पुरुषह कामुको युवा खरम गाधम यतास्यात तथा प्रहित्य मदनध्ध प्रहारं इत्तम एकार्थ प्रतिपातकानां पदानां प्रक्रनाधिवि प्रस्टतार्थ स्य निश्चिते सते वक्तर दिनां वह शिस्च्य आर्थी विंजनेया अपरस्य, असभ्यार्थतं 5000 was bank निश्ड हो गर्म्यता दोशन गर्श गत्वाद माधुरयावगो नभवति ग्राम्यता यग अपवादः वाइदर गोडी यियो हु मार गयो वाक्यार्थता ग्रॉयता कामंना अद्रियत तथा केचन शब्दा ह विंजने आ ग्राम्यार्थप्रदिपादकास संत्म्त हो शि तद यथा भगिनी भगवत्यादी सर्वत्त्रैवानु मन्यते विभक्तमिति माधुर्यम उच्चते सुकुमारता भगनी भगवती त्यादय शब्दाह दुष्टार्थ प्रतीतिकरास संतोपी सर्वत्रशास्त्रे काव्ये वेदर्व्यादिशु रीतिशु लोकव्यवहारे अनुमन्यंते आद्रियंते अतह शब्दाह एते युन्याद जश्लीलार्थ बाचकेन भगादी शब्देन घटिता आपे शिष्ट परिग्रिही तत्वाद वैरस योत पादकाह ग्राम्य दोशानु संधान परा नभवंती सरस्थी कंठावरने सरवत्र इवानु मन्यते इत्यस्याचार्येन स्विकृतस्य पदस्य अनुमोधनम भोजराजेनापिक रियते शिंगारप प्रकाशे संबीत पदप्रयोगेण संबीतेशु गुपतेशु लक्षतेशु चा प्रयोगेशु ग्राम्यम नदुष्यति दूशावहो भवतीति भोजराजह संबीतपदेन अपुष्टतया अंगीकरणं अदुष्टतया सर्वजन व्यभितत्त्वंच परिलक्षते गुपतपदेन प्रसित्धारतेन तिरोहितस्य अप्रसित्धारतस्य गोपनम अविव्यज्यते लक्षितपदेन लक्षणया अप्रसित्धारतस्य प्रतीति ही प्रतिपाद्यते इत्तम भगनी भगवत्यादयो शब्दाह पुष्टार्थे सर्वजन व्यभरितत्वात असभ्यस्य अपुष्टार्थस्य विंजकाह नभमंतीती आचार्यो दंडी इदानिम पाथस्यास्य संपूर्णस्यावे विशयस्य संग्रह विधियते अस्मिन पाठे माधुरिय गुनस्य विस्तरेन विवेचनमस्माविह विहतम माधुरियम रसवत वाची वस्तुन्य पि रसस्थिति इत्यस्ति आचारियस्य सिद्धान्तः यत्रकुत्रापी रसुपकारकता भवती तत्र माधुरिय गुनस्य स्थिति माधुर्य गुणोसव शब्दाश्रितो भवते अर्थाश्रितस्च शब्दाश्रितस्य माधुर्यस्य वैदर्व मार्गे भिन्न रूपता शब्दाश्रितस्य माधुर्यस्य गौन मार्गे च भिन्न रूपता स्वीक्रियते शब्दाश्रितं माधुरियं शुत्यनुप्राशाश्रितं स्वीकुर्वंती वैदर्व मारगानु याईनह गौड मारगानु याईनह एवं न मन्यंते तेशाम्रते शब्दाश्रितं माधुरियं वर्णानुप्रासेन व्रित्यनुप्रासेन च जन्यते शुत्यनुप्रासेन माधुर्यस्य रसोपकारगता नप्रमाणी भवती शुत्यनुप्रासह रसोपकारगह तथा न यथापुनह वर्णगतह अनुप्रासह इत्थम वैदर्भैही स्वीकृतम माधुर्यम शब्दकतम माधुर्यम गौडियाह नानुमोदंते गौडी यही स्वीकृतह व्रित्यनुप्रासह द्विधाह भवती पादगतह पतगतस्च अतेव पादगत व्रित्यनुप्रास जनितं माधुर्यं प्रिथक रूपेन अत्र आचार्येन प्रतिपादितं अतप्परं आचार्योसव बंधपारुष्यं एवंच शैथिल्यं इत्येत दोशत्गयं प्रतिपादयती बंधपारुष्येन शैथिल्येन च माधुर्यस्य प्रतीतिर बाधते अतेव बंधपारुष्यस्य शैथिल्यस्य च निराकरणं अवश्यमेव करिणीयं विकट वरनानाम प्रयोगेन अनुस्वारस्य विसर्गस्य च नैरंतर्येन प्रयोगेन बंधपारुष्यम उपजन्यते बंधशैतिल्यम तत्र अलपप्राड वरनानाम प्रयोगेन उपजन्यते यस्याम रचनायाम केवलम अलपप्राण वर्नानाम प्रयोगह विधियते तस्याम रचनायाम बंद शैतिल्यम उपजन्यते पूर्वं शलेश गुणस्य प्रसंगे शैतिल्या भावह अस्माविह विस्तरेण विचारितोस्ते अतप्रम यमकालंकारे माधुर्या विव्यक्तिर नभवती यतोही यमकालंकारे अर्थानुसंधाना नंतरम रसस्य व्यंजना भवती अर्थानुसंधानेन रसप्रतीतिही बाधते अतेव अनुप्रासे अर्थानुसंधानम विना यतारसप्रतीतिर भवती तथापुनह यमकालंकारे नोपजायते अतेव यमकालंकारस्य एकांतिकतया रसस्य उपकारकता नोपजन्यते अतेव यमकालंकारे सरवत्र सरवास्वपिय अवस्थासु माधुरियम नोपजन्यते अतप्रम आचारियन अत्रविचारितमस्ते अर्थाश्रितम माधुरियम अर्थार्शितम माधुरियम ग्राम्मेता दोशस्य परिहारेन उपजन्यते आचारियोसव कतेयते यत शुत्यनुक प्रासेन वृत्यनुक प्रासेन माधुरियम तदा जन्यते यदा तत्र ग्राम्मेता दोशस्य परिहारस्यात ग्राम्मिता दोशह अश्लील प्रदानाम प्रयोगेन उपजन्यते विरीडाद जनका नाम प्रयोगेन उपजन्यते अतेव यावत प्रभित एता द्रिशानाम पदानाम प्रयोगह न परिहीयते तावत प्रभिते माधुरियस्य अभिव्यक्तिर न भवती केवलं अनुप्रासस्य प्रयोगेन यथा कथंचित माधुरियं उपजन्यते किन्तु ग्राम्यतायाह निवारनेन सर्वत्रैव निरलंकारायाम पिरचनायाम माधुरियं उपजन्यते ग्राम्यतायाह अनेके प्रकाराह आचारियन अत्र विवेचिताश संती तत्र शब्द गता ग्राम्यता अर्थ गता ग्राम्यता वाक्य गता ग्राम्यता पतसंधान गता ग्राम्यता एतेशाम समेशामेव उदारनाने अत्र उपस्थापिताने संती एवंच एतेशाम समेशाम ग्राम्यतायाह प्रकाराणाम निराकरनस्य तत्र आग्रह आचार्येन अत्र विधीयते। येधा भगीनी भगवती त्यादय शब्दा्य कि वैझन्य आते अश्लील आर्थ वाचकास संती किन्तु एटे शाम प्रयोग्ह सभ्याई ही किरेते सभ्यार्थ kiss प्रतिपातर अतेव एटे शाम अशलील आर्थ व्याचकता यदि वेंजनया पृतियेते तरही अत्र ग्राम्यता नोप जायेते अते वेतेशां पदानाम प्रयोगेण माधुर्यस्य हानिर नभवती इत्येते विशयाह अत्र वितर विस्तरेण प्रतिपातसा संती संपूरुनोप्येश पाठह माधुर्य गुणाश श्रितह वर्तते धन्यवादाह